फ्री में business email id कैसे क्रिएट करते हैं, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका था। उस समय वो फ्री था, पर आज की डेट में वो पेड हो चुका है। तो मेरे पास काफ़ी टाइम से कमेंट्स आ रहे थे कि भाई कोई फिर से ऐसा जुगाड़ निकालो जिससे हम फ्री में business email id क्रिएट कर सके। तो आज फ्रेंड्स मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, तीन ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूँ जो सुन के आपको हैरानी होगी और तीनों पॉइंट्स एक ही वीडियो में शायद ही किसी ने कवर करे होंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ, जब भी आप अपना business email id क्रिएट करके उसे Gmail के साथ कनेक्ट करते हैं तो आपके Gmail के अंदर टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन होना, मतलब उसको एनेबल होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी टू स्टेप वेरिफिकेशन एनेबल नहीं है तो आपका Gmail का अकाउंट खतरे में रहता है थोड़ा। तो आप टू स्टेप वेरिफिकेशन एनेबल करने के बाद अपना business email id कैसे क्रिएट करेंगे और Gmail के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे, ये पॉइंट तो मैं बताऊंगा ही। प्लस मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि आप अनलिमिटेड business email id को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, और यही चीज़ मैं आज के वीडियो में बताऊंगा। पर उससे पहले मैं हमेशा की तरह एक बात बोलूंगा, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर ज़रूर क्लिक करें। अगर आप ऑल के ऊपर क्लिक नहीं करेंगे तो फ्रेंड्स आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन कभी नहीं मिलेगी। अब मैं आपको अपने Laptop की स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और वहाँ पे सारी डिटेल्स बताऊंगा। वर्डप्रेस में तो आप business email id फ्री में क्रिएट कर सकते हैं, पर जो ब्लॉगर प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं उनके लिए पॉसिबल नहीं होता कि वो अपना business email ID क्रिएट कर सके। आप देखेंगे मैंने अपने ब्लॉगर की वेबसाइट को ओपन करा है, कॉन्टैक्ट का मैंने पेज ओपन करा है और यहाँ से मैं नीचे करके दिखाता हूँ। यहाँ पे जो मैंने अपना ईमेल आईडी डाला है वो techno vedant मतलब Gmail वाला डाला है और ये काफ़ी अनप्रोफेशनल लगता है अगर आप एक प्रोफेशनल वेबसाइट बना रहे हैं तो उसके लिए फ्रेंड्स आपके पास एक business email id होना बहुत ज़रूरी है। पर ये सब करने से पहले मैं आपको हमेशा की तरह एक चीज़ बोलूँगा, मेरे चैनल को यहाँ से आपने सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर ज़रूर क्लिक करें। सबसे पहले हम अपनी टू स्टेप वेरिफिकेशन को एनेबल करेंगे। जिस Gmail के ऊपर आप अपने बिजनेस ईमेल की मेल्स को फॉरवर्ड करना चाहते हैं उसके अकाउंट में आपने लॉगिन करना है। कॉर्नर पे आपके यहाँ आइकन आ रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे लिखा है मैनेज योर गूगल अकाउंट, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ सिक्योरिटी की ऑप्शन है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे टू स्टेप वेरिफिकेशन लिखा आ रहा है जो मेरी अभी ऑफ है, इसके ऊपर मैंने क्लिक करा और गेट स्टार्टेड के ऊपर आपने क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको फिर से लॉगिन करना है, अपना पासवर्ड डाल के नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आएगा। जब आपने ईमेल आईडी क्रिएट करा होगा तो उस समय आपने मोबाइल नंबर को ज़रूर ऐड करा होगा, वो यहाँ पे शो करेगा। नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेगी, टेक्स्ट और फ़ोन की। यहाँ से आपको एक कोड मिलेगा, चाहे तो आप टेक्स्ट के थ्रू भी कर सकते हैं या फिर फ़ोन कॉल के थ्रू भी। मैं फ़ोन कॉल को सिलेक्ट करूँगा। पेज नीचे करने के बाद नेक्स्ट का आपको बटन दिख रहा है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे मैंने अपने कोड को एंटर कर दिया और नेक्स्ट के ऊपर मैंने क्लिक करा। अभी मुझे टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन करने के लिए कह रहा है, यहाँ पे टर्न ऑन का बटन है, इसके ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ पे आप देखेंगे मेरी टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन हो गई है। अब यहाँ से फिर से आपको अपने इस आइकन पे जाना है, मैनेज योर गूगल अकाउंट पे आप फिर से क्लिक करेंगे। फिर से आपने सिक्योरिटी में जाना है और यहाँ पे लिखा है ऐप पासवर्ड, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। फिर से आप यहाँ लॉगिन करेंगे। यहाँ पे ऑप्शन आ रही है सिलेक्ट ऐप की, सबसे लास्ट में लिखा है अदर कस्टम नेम, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कोई भी नाम देना है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ लिख देता हूँ बिजनेस ईमेल।
आप कोई भी नाम दे सकते हो और उसके बाद जनरेट के ऊपर आपने क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके पास एक पासवर्ड आ चुका है। इस पासवर्ड को कब और कहाँ कैसे यूज़ करना है अब मैं आपको नेक्स्ट स्टेप में बताऊंगा। या तो आप इस पेज को ऐसे ओपन रहने दें, नहीं तो इस पासवर्ड को आप कहीं पे भी सेव कर ले, चाहे नोटपैड में कर ले या जो भी आपका सोर्स है वहाँ पे आप इसको ज़रूर सेव करें। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं आपको ये बताऊंगा कि आपने business email id को कैसे क्रिएट करना है। गूगल में जाना है और वहाँ पर लिखना है इम्प्रूव एम एक्स। आप ये स्पेलिंग ध्यान से देखें। उसके बाद ये जो फर्स्ट लिंक आ रहा है इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे आपको दो चीज़ें करनी है, एक अपना डोमेन नेम ऐड करना है और एक अपना वो Gmail का ईमेल आईडी ऐड करना है जिसके अंदर आप business email id के मेल्स को फॉरवर्ड करना चाहते हैं। अब आपकी जो वेबसाइट है, जो आपकी ब्लॉगर के अंदर वेबसाइट है, आपने सिर्फ उसके डोमेन नेम को कॉपी करना है। यहाँ से आपने एच टी टी पी एस और डब्ल्यू डब्ल्यू को बिल्कुल कॉपी नहीं करना। यहाँ पर आप देखेंगे एग्जाम्पल में भी वही शो कर रहा है। यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे आपको अपना Gmail आईडी ऐड करना है। vedant मल्होत्रा मैंने ऐड कर दिया और क्रिएट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपकी ईमेल आईडी के अंदर एक वेरिफिकेशन लिंक आएगा। यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पे ईमेल आईडी में एक लिंक आ चुका है। इस लिंक के ऊपर मैंने क्लिक करा और आपकी जो प्रीवियस विंडो थी आप उसको क्लोज कर दें। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगी, एक तो टर्म्स एंड कंडीशन की जिसको आपने टिक करना है और सेकंड ऑप्शन है क्या आपके ईमेल आईडी के अंदर ये आपको कोई अपडेट सेंड करे, कोई भी नया फीचर है, किसी भी तरह की नोटिफिकेशन है अगर आप चाहते हैं आपकी ईमेल आईडी में आए तो यहाँ से आपने टिक कर देना है और वैलिडेट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। मेरे पास मैसेज आ चुका है कि मेरा ईमेल आईडी वैलिडेट हो चुका है सक्सेसफुली। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको एक और ऑप्शन दिख रही है, ईमेल फॉरवर्डिंग नीड्स सेटअप। आपको इधर सेटअप करने की ज़रूरत है, इसलिए आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से फ्रेंड्स आपको एम एक्स रिकॉर्ड और टी एक्स टी रिकॉर्ड को अपने डोमेन के डी एन एस सेटिंग में जाके ऐड करना है। वो कैसे करेंगे मैं अभी आपको बता देता हूँ। प्रायोरिटी आपको याद करनी है 10 और 20 नंबर है और वैल्यू को यहाँ से आपने कॉपी करना है। फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी 10 है। अब आपको अपने प्लेटफॉर्म में जाना है जहाँ से आपने अपने डोमेन नेम को परचेज करा था और उसके आगे जो डी एन एस लिखा होगा उसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ से पेज को नीचे करेंगे, ऐड पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपने एम एक्स को सिलेक्ट करना है। होस्ट में आप एट द रेट टाइप करेंगे और पॉइंट्स मतलब जो वैल्यू थी उसको आप यहाँ पेस्ट कर देंगे। और प्रायोरिटी हमारी जो फर्स्ट थी वो 10 थी। उसके बाद यहाँ आपने कोई भी चेंजेस नहीं करना और सेव के ऊपर क्लिक करना है। फिर से ऐड पे क्लिक करेंगे, एम एक्स पे जाएंगे और सेकंड टाइम जो हमारा था प्रायोरिटी 20 थी, यहाँ पे हम एट द रेट करेंगे और अब हम सेकंड टाइम जो वैल्यू थी उसको यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे और उसके बाद आपने सेव के ऊपर क्लिक करना है। फिर से आप ऐड पे जाएंगे, यहाँ से आपने टी एक्स टी को सिलेक्ट करना है। होस्ट में आपने एट द रेट लिखना है और यहाँ पे जो वैल्यू दी है यहाँ से आपने इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और सेव के ऊपर आपने क्लिक करना है।
ये सब करने के बाद आप इसे रिफ़्रेश करेंगे। रिफ़्रेश करने के बाद वापस आपने यहाँ पे आना है और आप देखेंगे यहाँ पे चेंज अगेन लिखा हुआ है। इस पे फ्रेंड्स पाँच दस मिनट थोड़ा लग सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ एक बज के नौ मिनट हुआ है रात के। चेक अगेन पे मैं क्लिक करता हूँ और चेक करते हैं क्या अभी मेरा ये एक्टिवेट हुआ या फिर थोड़ा टाइम लगेगा। यहाँ पे अभी मेरा एक्टिवेट नहीं हुआ तो फ्रेंड्स मैं पाँच दस मिनट के लिए वीडियो को पॉज कर रहा हूँ, उसके बाद मैं कंटिन्यू करूँगा। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने वीडियो को पॉज कर दिया था, एक बज के ग्यारह मिनट हुआ है, मतलब दो मिनट हुआ है और यहाँ पे मेरा लिखा आ गया ईमेल फॉरवर्डिंग एक्टिव, ये मेरा अकाउंट एक्टिव हो चुका है। अब आपको ये जो फर्स्ट ऑप्शन दिख रही है एलियासिस, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको अपना business email id ऐड करना है। Techno Vedant मेरी वेबसाइट ब्लॉगर के अंदर नहीं है, मेरी वर्डप्रेस में है। मैंने अपने business email id को कस्टम कर दिया, जो नाम मैं देना चाहता हूँ वो मैं इजीली दे सकता हूँ, contact at technovedant dot com. तो मोस्टली लोग कॉन्टैक्ट लिखते हैं, इन्फो लिखते हैं, एडमिन लिखते हैं, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा कॉन्टैक्ट। तो मेरा एक ईमेल आईडी क्रिएट हो गया कॉन्टैक्ट, और ये जो आगे स्टार बना हुआ फ्रेंड्स, यहाँ से आपने इसको डिलीट करना है, contact at tech news in Hindi dot in. और ये मेरा ईमेल आईडी कौन से ईमेल आईडी में फॉरवर्ड हुआ है वो भी शो कर रहा है। इसके आगे टेस्ट लिखा है और इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। अब इसको टेस्ट कैसे करेंगे मैं आपको वो बता देता हूँ। आपको अपना कोई दूसरा ईमेल आईडी ओपन करना है। आप देखेंगे मैंने अपना Techno Vedant वाला ईमेल आईडी ओपन करा है, कंपोज के ऊपर मैंने क्लिक करा। अब यहाँ पे मैं अपना business email id ऐड करूँगा जो अभी मैंने क्रिएट करा है। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने अपना business email id ऐड कर दिया है। सब्जेक्ट में मैं हेलो लिख देता हूँ और उसके नीचे मैं हाई लिख देता हूँ और उसके बाद सेंड करके देखते हैं क्या ये मेरा मैसेज सेंड होगा या नहीं। यहाँ पर आप देखेंगे मैसेज सेंड लिखा हुआ आ गया और यहाँ पर आप देखेंगे मैंने वो ईमेल आईडी अपना रिसीव कर लिया जो मैंने अपने दूसरे ईमेल अकाउंट से दिया था। सब्जेक्ट पे मैंने हेलो लिखा था और नीचे मैंने हाई लिखा था। और यहाँ पे आप देखेंगे फ्रेंड्स मैंने कौन से ईमेल आईडी से सेंड करा था वो भी शो कर रहा है और किस ईमेल आईडी में आया है वो भी शो कर रहा है। और आप देखेंगे मेरा ये वही business email id है जो अभी मैंने क्रिएट करा, मतलब मेरे को ईमेल अब रिसीव होने लग गए। अगर मैं रिप्लाई देना चाहूँ तो फ्रेंड्स मैं इसका रिप्लाई नहीं दे सकता, यहाँ पे मेरे एरर आएगा, उसके लिए मुझे एक सेटिंग करनी पड़ेगी। और यहाँ पे आप जो सेटिंग की ऑप्शन देख रहे हैं इस बटन के ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ लिखा है सेटिंग्स, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगी अकाउंट्स एंड इंपोर्ट की, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगी ऐड अनदर ईमेल एड्रेस, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल रही है, नेम और ईमेल आईडी। नेम इसने बाय डिफ़ॉल्ट ले लिया, आप इसको चेंज ज़रूर करें क्योंकि आप एक business email id क्रिएट कर रहे हैं। और ईमेल एड्रेस के अंदर आपको अपना business email id ऐड करना है। यहाँ पे ऊपर नेम जो था मैंने उसको भी चेंज कर दिया और उसके बाद आपने नेक्स्ट स्टेप के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपने इसको डिलीट करना है और यहाँ पे लिखना है S M T P dot Gmail dot com. उसके बाद यूज़र नेम और पासवर्ड में फ्रेंड्स आपको अपना Gmail का आईडी डालना है। अब यहाँ पे पासवर्ड की ऑप्शन आ रही है। अगर आपको याद हो तो शुरू में मैंने आपसे एक पासवर्ड सेव करवा के रखा था, उस पासवर्ड को अब आपने कॉपी करना है और यहाँ पे आपने पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपने ऐड अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखेंगे जो आपने business email id क्रिएट करा है फ्रेंड्स, उसके अंदर आपके पास एक कंफर्मेशन कोड आया होगा। तो यहाँ से मैं इसे मिनिमाइज़ करता हूँ और इनबॉक्स में जाऊँगा।
ये वाला कोड मैंने यहाँ से कॉपी करा और उसके बाद मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद वेरीफाई के ऊपर क्लिक करा। यहाँ से मेरा अकाउंट वेरीफाई हो गया। हो सकता है फ्रेंड्स आपको पाँच दस मिनट लग जाए, पर फिर भी हम इसको एक बार चेक ज़रूर करेंगे। यहाँ से मैंने कंपोज के ऊपर क्लिक करा और आप यहाँ से अपने ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप business email id के थ्रू किसी को ईमेल भेजना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप अपने business email id को सिलेक्ट करेंगे। जिसको भी ईमेल सेंड करना चाहते हैं आप यहाँ पे वो टाइप करेंगे। यहाँ पे मैंने टेस्ट टाइप कर दिया सब्जेक्ट में और नीचे बॉडी में मैंने डेमो ईमेल लिख दिया। उसके बाद मैंने सेंड के ऊपर क्लिक करा। यहाँ से मेरा ईमेल आईडी सेंड हो चुका है। अब चेक करते हैं क्या मुझे दूसरे ईमेल आईडी में रिसीव हुआ। तो यहाँ पे आप देखेंगे फ्रेंड्स, मैं इस पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। मेरे business email id से यहाँ पे मैसेज रिसीव हो चुका है और कौन से ईमेल आईडी में सेंड करा था वो भी यहाँ शो कर रहा है। अब रिप्लाई करके देखते हैं क्या ईमेल रिप्लाई में जाता है या नहीं। यहाँ पे मैंने सिर्फ हेलो लिखा और सेंड के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। वापस यहाँ पे आया, मैंने इनबॉक्स पे क्लिक करा। यहाँ पर आप देखेंगे मेरे business email id के अंदर मेल रिसीव हो चुका है। अभी हमने सिर्फ अपना एक business email id क्रिएट करा है, कॉन्टैक्ट एट आगे जो भी आपकी वेबसाइट का नाम है। अगर आप इस तरह से और भी बिजनेस आईडी क्रिएट करना चाहते हैं बिल्कुल फ्री में, तो उसका भी सेम यही प्रोसेस है। वापस आपने इस वेबसाइट में जाना है। अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं लिख देता हूँ इन्फो और उसके बाद आप देखेंगे मेरा ईमेल एड्रेस आ रहा है। अब आपको कोई दूसरा Gmail चाहिए, यहाँ से मैं इसको डिलीट कर दूंगा। अब आपका जो दूसरा ईमेल आईडी है उसको यहाँ पे आप टाइप करेंगे। जैसे मैंने यहाँ लिख दिया techno vedant 2017। इसके बाद फिर से सारा सेम वही प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा जो मैंने अभी आपको सिखाया है। यहाँ से ऐड के ऊपर क्लिक करना है और इसमें सारी आपको सेटिंग फिर से वही करनी पड़ेगी। बस गो डैडी में फिर से आपको एम एक्स रिकॉर्ड और टी एक्स टी वैल्यू ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जो प्रोसेस मैंने बताया एज यूजुअल सेम आपको वैसे ही करना है। आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि अब आपको फ्री में business email id कैसे क्रिएट करना है और वो भी अनलिमिटेड, और अपने Gmail के थ्रू आप कैसे उसमें मेल्स को रिसीव और सेंड कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं या फिर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और, और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर ज़रूर क्लिक करें।